C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा छः की संस्कृत की ध्वनि पाठ्य पुस्तक Ruchira भाग एक।
षष्ठवर्गाय संस्कृतपाठ्यपुस्तकम्। Ruchira प्रथमो भागः। अष्टमः पाठः। Sooktistavakah. पृष्ठ संख्या छियालीस से पृष्ठ संख्या पचास तक। बालादपि ग्रहीतव्यं युक्तमुक्तं मनीषिभिः। रवे रविषये किं न प्रदीपस्य प्रकाशनम्। यह प्रथम पद्य है। पुस्तके पठितः पाठः जीवने नैव साधितः। किं भवेत् तेन पाठेन जीवने यो न सार्थकः। द्वितीय पद्य। प्रियवाक्य प्रदानेन सर्वे तुष्यन्ति मानवाः। तस्मात् प्रियं हि वक्तव्यं वचने का दरिद्रता। तृतीयं पद्यम्। गच्छन् पिपीलको याति योजनानां शतान्यपि। अगच्छन् वैनतेयोऽपि पदमेकं न गच्छति। चतुर्थं पद्यम्। काकः कृष्णः पिकः कृष्णः को भेदः पिककाकयोः। काकः कृष्णः पिकः कृष्णः को भेदः पिककाकयोः। वसंत समये प्राप्ते काकः काकः पिकः पिकः। पंचमं पद्यम्। शब्दार्थाः। प्रथम स्तंभ में संस्कृत के शब्द, द्वितीय स्तंभ में इन्हीं संस्कृत शब्दों का हिंदी अनुवाद और तृतीय स्तंभ में इन्हीं संस्कृत शब्दों का इंग्लिश अनुवाद दिया गया है। बालादपि मूर्ख अथवा मूर्खों से या बच्चों से। फ्रॉम फुलिश पर्सन और चाइल्ड। ग्रहीतव्यम ग्रहण करना चाहिए। Should be accepted. युक्तम उचित। अप्रोप्रिएट और करेक्ट। उक्तम कहा गया। टोल्ड और सेड।
मनीषिभिः विद्वानों के द्वारा अथवा बुद्धिमानों के द्वारा, बाय द स्कॉलर्स और इंटेलेक्चुअल्स। रवेह सूर्य के, ऑफ द सन। अविषये नहीं रहने पर, विदाउट, इन एब्सेंस ऑफ। प्रदीपस्य दीपक का, ऑफ कैंडल। दरिद्रता दीनता अथवा कृपणता, पॉवर्टी। प्रियवाक्य प्रदानेन प्रिय वचन बोलने से, बाय यूजिंग स्वीट वर्ड्स। तुष्यन्ति संतुष्ट अथवा प्रसन्न होते हैं, गेट सेटिस्फाइड। मानवाः मनुष्य, ह्यूमन बीइंग्स। तस्मात् इसलिए, देयरफॉर। वक्तव्यम बोलना चाहिए, शुड बी स्पोकन। वचने बोलने में, इन स्पीकिंग। साधितः उपयोग किया, यूज्ड। भवेत् होगा अथवा होना चाहिए, शुड बी। सार्थकः अर्थपूर्ण अथवा प्रयोजन युक्त, मीनिंगफुल। काकः कौवा, क्रो। कृष्णः काला, ब्लैक। पिकः कोयल, कुक्कू। पिककाकयोः कोयल और कौवे में, बिटवीन कुक्कू एंड क्रो। प्राप्ते आने पर, आफ्टर गेटिंग। गच्छन जाता हुआ, वाइल गोइंग। पिपीलकः नर चींटी, एंट इन ब्रैकेट ही। याति जाता है, गोज।
योजनानां चार कोस या लगभग बारह kilometre. A measure of distance equal to 12 kilometers. शतानि सौ हंड्रेड्स। अगच्छन न चलते हुए विदाउट मूवमेंट। वैनतेयः गरुड़ गरुड़। अभ्यासः। प्रथमः अभ्यासः। सर्वान् श्लोकान् सस्वरं गायत। द्वितीयः अभ्यासः। श्लोकांशान् योजयत। इसके प्रथम स्तंभ क में पद्यखंड है। उन्हीं पद्यखंडों को द्वितीय स्तंभ ख के पद्यखंडों से अनुकूलतया मिलाना है। स्तंभ क। तस्मात् प्रियं हि वक्तव्यम्। गच्छन् पिपीलको याति। प्रियवाक्य प्रदानेन। किं भवेत् तेन पाठेन। काकः कृष्णः, पिकः कृष्णः। स्तंभ ख। सर्वे तुष्यन्ति जन्तवः। जीवने यो न सार्थकः। को भेदः पिककाकयोः। योजनानां शतान्यपि। वचने का दरिद्रता। तृतीयः अभ्यासः। प्रश्नानाम् उत्तराणि लिखत। क। सर्वे जन्तवः केन तुष्यन्ति? ख। पिककाकयोः भेदः कदा भवति? ग। कः गच्छन् योजनानां शतान्यपि याति? घ। अस्माभिः किं वक्तव्यम्? चतुर्थः अभ्यासः। उचितकथनानां समक्षम् आम्, अनुचितकथनानां समक्षं न इति लिखत। क। काकः कृष्णः न भवति। ख। अस्माभिः प्रियं वक्तव्यम्।
ग। वसन्तसमये पिककाकयोः भेदः भवति। घ। वैनतेयः पशुः अस्ति। ङ। वचने दरिद्रता न कर्तव्या। पंचमः अभ्यासः। मञ्जूषातः समानार्थकानि पदानि चित्वा लिखत। यहाँ कोष्ठक में पाँच शब्द हैं। ये शब्द हैं ग्रंथे, कोकिलः, गरुड़ः, सूर्यस्य और कथने। इन पाँचों शब्दों को दिए गए शब्दों के सामने लिखना है। वचने, वैनतेयः, पुस्तके, रवेः, पिकः। षष्ठः अभ्यासः। विलोम पदानि योजयत। स्तंभ क में कुछ शब्द हैं, उसी का विलोम पद स्तंभ ख में दिया गया है। प्रत्येक शब्द के अनुरूप विलोम पद को बताना है। स्तंभ क के शब्द इस प्रकार हैं। सार्थकः, कृष्णः, अनुक्तम, गच्छति, प्रदीपस्य। स्तंभ ख के विलोम पद इस प्रकार हैं। आगच्छति, श्वेतः, दीपकस्य, उक्तम, निरर्थकः।
Ruchira भाग एक। अभी आप सुन रहे थे ये ध्वनि पाठ्य पुस्तक।
प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.